जय हिंद सभी साथियों को Quick IQ study में आपका स्वागत है। आज से हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम परीक्षा उपयोगी संभावित प्रश्न है। इस सीरीज से हम आपको 1000 प्लस क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। हर एक वीडियो में 20 क्वेश्चन करवाया जाएगा जिससे आपको 50 मॉक टेस्ट पूरा होगा। तो स्टूडेंट्स, आप लोग इस चैनल के द्वारा जुड़े रहें और जो स्टूडेंट्स नए हैं इस चैनल पे और पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कुछ नोटिफिकेशन हम आपको बता देते हैं कि अगर आप हमारे सोशल मीडिया के द्वारा जुड़ना चाहते हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे लास्ट में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है। यहाँ देखिए आपको चार ऑप्शन दिया जाएगा, 2 से 3 सेकेंड आपको हम सोचने के लिए देंगे, उसके बाद इसका हम आंसर बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट कीजिए। निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है? तो अगर इसने आपको चुना है ऑप्शन नंबर सी तो राइट है, C O two, C O two right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम जीव की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही है, जल में। प्रथम जीव की उत्पत्ति जल में ही हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ओपेरिन ने। ओपेरिन ने ही इस कथन का सत्यापन किया था कि जीव की उत्पत्ति जीव से ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बीजों से। पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? तो बीजों से, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निकोटीन किसमें पाया जाता है? तो option number B is right answer, तंबाकू की पत्ती में। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो सही है आपका, तंबाकू की पत्ती में निकोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कीटभक्षी पौधा कौन है? तो अगर इसका आंसर आपने बी चुना है तो आपका सही है, ड्रोसरा। कीटभक्षी पौधा कौन है? तो ड्रोसरा। देखिए साथियों, इस वीडियो में आपको हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है, बस आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए 1962 में किसे नोबेल पुरस्कार मिला था?
तो अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है तो आपका सही है, ब्रिग्स एवं किंग को। ये जो हैं इन्हीं को ही उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला था डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के वास्ते। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका, आनुवांशिकता के जन्मदाता कौन है? तो अगर आपने इसका ऑप्शन नंबर डी चुना है तो सही है, मेंडल। आनुवांशिकता के जन्मदाता हैं मेंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, आलू क्या है? चार ऑप्शन दिया गया है, जड़, तना, फल, बीज। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, तना। आलू क्या है? तो एक तना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम किसने तैयार किया? तो डॉक्टर जेनर ने। Option number B is right answer. Doctor Jenner ने चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया था। देखिए साथियों, अगर आपको लगता है कि इस चैनल से आपसे कुछ सीखने को मिल रहा है तो जितने भी वीडियो हम आपको करवाए हैं सारे के सारे वीडियो लास्ट तक देखिए और उसको आप नोट्स बनाइए, ताकि आपको एग्ज़ाम्स में रिवीजन करने का, जैसे कि रिवीजन आप करेंगे तो उसमें आपको आसानी मिलेगा, क्योंकि आप बार बार वीडियो नहीं देख पाएंगे। इसलिए ये सब जितने भी क्वेश्चन हम आपको साइंस में करवाएंगे और जितने भी जीके में कराए हैं सब आप नोट्स कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पर काबू पा लिया गया है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है तो आपका सही है, टीबी पर। अभी जो चार ऑप्शन इसमें दिया गया है इसमें जो टीबी पर है सो काबू पा लिया गया है, ये एक ऐसा बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के लोगों की वसा में पाया जाता है। तो भारत के लोगों में जो इसका ऑप्शन दिया गया है one two two P P M D D T, तो जो भारत के लोगों की वसा पाया जाता है तो चार ऑप्शन इसमें दिया गया है, आप इसका राइट आंसर क्या होगा सोचिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई बी, यानी कि एक से तीस P P M D D T इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरैक्टिन प्राप्त होता है। तो option number B right answer हो जाएगा, नीम से। प्राकृतिक कीटनाशक जो एजाडिरैक्टिन है सो कहाँ से प्राप्त होता है? तो नीम से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंटीबायोटिक होती है, तो एंटीबायोटिक क्या होती है? तो option number B right answer हो जाएगा, दवाएं। देखिए जितनी भी दवाएं आती है सारे एंटीबायोटिक नहीं होती है, लेकिन ऑप्शन में क्या पूछा गया है कि एंटीबायोटिक का अर्थ इसमें क्या हो जाएगा? तो दवाएं से हो गया, क्योंकि दवाएं में ही एंटीबायोटिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन दूध को दही बनाता है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस ही दूध को दही बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन्फ्लुएंजा को अधिक प्रचलित रूप जाना जाता है। तो swine flu, option number B आपका सही हो जाएगा, स्वाइन फ्लू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रडार का आविष्कारक कौन था?
तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, रॉबर्ट वाटसन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जितने भी आविष्कार आविष्कारक को क्वेश्चन करवाए गए हैं और या फिर जितने भी क्वेश्चन करवाए जाएंगे, अब ऐसा हम आपको करेंगे कि आविष्कार आविष्कारक का एक अलग वीडियो लेकर आएंगे बहुत जल्द ही, तो आप लोग उसको ज़रूर देखिएगा। उससे आपको एक बार जितने भी आविष्कार आविष्कारक हैं सारे मिल जाएंगे। ऐसे एक एक दो दो को हम हर एक वीडियो में डालते हैं ताकि आप धीरे धीरे बहुत कुछ सीख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में एन्फ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा समानतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है तो आपका सही है। ऑप्शन नंबर डी यानी कि यकृत। यकृत जो है सो मनुष्य के जो मनुष्य में एन्फ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तयुक्त समानतः अंग प्रभावित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 में कि निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, vitamin B twelve. Vitamin B twelve में आपका कोबाल्ट पाया जाता है और सबसे अधिक मात्रा में इसी में ही पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है कि इनमें से रक्त दाब का मापक यंत्र कौन सा है? चार ऑप्शन दिया गया है, स्फेरोमीटर, अनीमोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर, आमीटर। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही है, स्फिग्मोमैनोमीटर। देखिए जो रक्त दाब का जो मापक यंत्र है स्फिग्मोमैनोमीटर है। तो देखिए साथियों, यहाँ आपको ट्वेंटी क्वेश्चन करवा दिया गया है, इसको आप नोट्स कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इससे फ़ायदा मिल सके। और जो चैनल पर पहली बार आते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप ही को इससे फ़ायदा मिल सकेंगे। इसका जो पीडीएफ मिलेगा आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। तो जय हिंद साथियों, फिर हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।